हलो नमस्ते दोस्तों मैं उस रोज मेरे कीचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपकी रसोही में रखी चीज से मोटा पा को खतम कर सकते हैं एक गोली खाएंगे तो एक किलो वजन आपका कम हो जाएगा और जितना वजन है उतना आप कम कर सकते हैं जितना चाह स्पीड से वेटलोस करती है वेटलोस के सासात में बहुत सारी बिमारियों से भी आप छुटी पा सकते हैं आपकी अगर सर्दियों में खासी जुखाम अस्तमा की दिक्कत है वो भी इससे एलर्जी रहती है वो भी उससे छुटकारा पा सकते हैं अगर आपके कमर में दर्द है या थकान लगती है आपको या गुटनों में दर्द है या बेट नहीं पाते हैं ठीक टंग से तो उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा गुणकारी है क्योंकि दोस्तो हमारी रसोई में ऐसी बहुत सारी चीजे होती हैं कि हमें पता नहीं होता है उसका इलाज हमारी रसोई की बहुत सारी मसाले ऐसे होते हैं रखी हुई बहुत सारी ऐसी चीजे होती हैं जिसे आप छुटी पा सकते हैं क्योंकि सिरब उसका तरीका आपको जानना है किस तरीके से हमें किस बिमारी में कौन सी चीज लेनी रहती है तो आज आपके लिए लेके आएं कि कौन सी बिमारी में ये क्या-क्या चीज में जो इस्तेमाल कर रही हूं क्या-क्या चीज फाइदे करेंगी और कितना ज़्यादा फाइदे करेंगी कि आपको भी देखके हैरानी हो जाएगी तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अभी तो मैंने सिरफ इसमें दो ही चीजों के इस्तेमाल किया है egna दो ही चीजे में बता रही हूं हल्दी दोस्तों हल्दी और गुड हल्दी का आपको शाहिदी पता नहीं होगा कि हमारी सरीर के लिए हल्दी आप कितना पायदा करती है सिरब आप एक सबजी में इसका यूज करते हैं क्योंकि दोस्तों ये immunity strong करने में हल्दी दूद में डाल के पीने में बहुत अच्छी होती है वेट खतम करना है तब भी आपको पानी गरम पानी में हल्दी डाल करके पीए बहुत ही अच्छी होती है और दोस्तों आपकी हड़िया कमजोर है हड़ियों में दर्द है कमर में दर्द है हाथ पेरों में दर्द है उसके लिए भी हल्दी बहुत अच्छा काम करती है और यहां पर मैंने लिया आया तववा तो तववेक पे देख सकते हैं थोड़ा पानी है भी तो आप किसी कपड़े से भी पहुंच सकते हैं या वैसे भी गरम इसको सुका सकते हैं अगर गरम सुकारने सुकाती वक्त में आपका तववा भी गरम हो जाएगा और ये पानी भी सूख जाएगा तो हमें तववे को भी हलका गरम करना है और दोस्तो जो मैंने साथ में ही पूट रहेंगी चेरे पे भी गलो रहेगा गुड़ से और आपका पेट भी साप रहेगा क्योंकि पेट जैसी समझ्या भी गुड़ से खتم हो जाती है तो यहां पे मेरा तवा गरम हो चुका था तो यहां पे देख सकते हैं हल्दी मेरे इसमें डाल दिया है तो इस तरीके से हल्दी को अब हम सेख लेते हैं क्योंकि दोस्तों हल्दी को हमें ज्यादा नहीं सेखना है क्योंकि इसमें पूरे प्रोटीन नहीं निकल जाएगा हल्दी में सिरफ कच्चे पन की कुस्पून नहीं लगे हमें हल्की हल्की बस इतना ही हमें हल्दी को रोष्ट करना है जादा नहीं सेखना है ने तो इसके पूरे गोण खतम हो जाएंगे क्योंकि जादा सेखने से तो बस हल्दी हमारी गरम हो चुकी है और सिक चुकी है हल्दी का जो कच्चा पंथा वो निकल चुका है हमें ज़्यादा टाइम के लिए हल्दी को नहीं पकाना है तो इस टाइम में ने गैस को बंद कर दिया है तो यहाँ पर देख सकते हैं गैस हमारी बंद है तो इसको इसमें थोड़ी देर के लिए रखने रखे इसी तरीके से इसको चलाएंगे ताकि नीचे से जले नहीं और यह बिल्कुल ठंडी हो जाए तो दोस्ते यहाँ पर मेने लिया है अदरक तो अदरक हमारी सर्दी खासी जखान में भी फाइदा करती है यहाँ पर मेने काले मिर्ची लिया लोंग लिया है ये हमारा weight भी कम करती हैं दाल चीनी लिएं दाल चीनी से भी बहुत स्पीड से weight कम होगा और आपकी सर्दियों में खासी कप जुखाम सर्दियां सर्दियों से भी बचा करके रखेंगी ये चीज़े क्योंकि दोस्तों अगर आपको अस्तमा की दिक्कत है तब भी आप ले सकते हैं सर्दी खांसी जुखाम है तब भी ले सकते हैं अगर आपको खांसी नहीं जा पारी है खांसी है और गले में आपको खरांस है और गले में आपको छाती में कप है तब भी इन सीजों को ले सकते हैं अगर सबसे मैन आप वेट से परेशान है तो आप इसको जरूर लीजिए क्योंकि ये वेट बहुत स्पीड से ختم करेगी क्योंकि दोस्तो पेट की हर समश्या को ये खतम हो जाएगी तो आपका वेट वैसे ही खतम हो जाएगा कूटना इसको बल्कुल बारिक है अद्रग हमारा खून भी साप करती है और खून भी पतला करती है तो इससे हमारी बहुत सारी बिमारियां भी नहीं हो पाती है तो इस तरीके से हमें इसको पीस ना है तो मैंने इसको बिल्कुल बारिक पीस लिया था हल्दी हमारी ठंडी हो चुकी है तो मैंने एक बड़े बावल में इसको निकाल लिया है और जो मैंने पिसी भी चीज हैं सब इसमें डाल दिया तो यहां पे देख सकते हैं सबी चीजे मैंने इसमें डाल दिया तो अब हम लेते हैं गुड़ गुड़ हमारे सरीर के लिए सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है बहुत ज़्यादा फाइदा करता है गुड़ तो आपको इस तरीके से अगर बारिक करना है तो आप कद्दू कस करके भी डाल सकते है अगर आपके से कद्दू कस नहीं हो पा रहा है तो आप इसको कूट करके भी डाल सकते है तो अब इसको हम कूट करके डालेंगे क्योंकि दोस्तों कूटने से भी ये बिल्कुल बारिक हो जाता है तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से हम इसको बारिक पीस लेते हैं कूट लेते हैं तो अब इसको हम डाल देते हैं और इसकी कोई हमें चासनी नहीं बनाना है अगर आपको बच्चे के दिक्कत है तो अगरा सा बड़ा है बच्चा उसको दिक्कत है खासी चुखाम सर्दी की तो उसमें भी आप इसको दे सकते हैं क्योंकि इससे immunity भी strong रहेगी और सर्दी ऑर अब इसको घल्की जो हल्दी। गरम है तो उसमें ही मिक्स हो मिला लेना है उसमें घ्क्राइब यह मिलता है क्योंकि यह भी घ्क्स हो जाएगी क्योंकि अब इसमित्य अब के इसमें गुर्ड़की थोड़ी सी गांट भी है तो कोई दिक्कत नहीं है वो खाने में अच्छे से चब जाती है तो अच्छा भी लगता है तो पूरी तरी के नहीं हम हम मिक्स कर लेते हैं और इसकी तरीके से गोली बना लेते हैं चोटी चोटी हमें बॉल बनाने इसकी अगर आप एक बॉल को सर्दियों में खा लेंगे तो आपको खुद को ही रिजल्ट मिल जाएगा कि किस तरीके से हमारी बोडी में ये कितना ज़्यादा फाइदा करती क्योंकि दोस्तों सर्दियों में आप हल्दी के लड़ी भी खाते हैं पर घी में खाते हैं घी में वो वेट आपका बढ़ता है बटी इस तरीके से आप बना करके खाएंगे तो वेट बहुती स्पीड से कम होगा और फाइदा उससे ज़्यादा होगा आपकी बोडी के अंदर क्योंकि दोस्ते बहुत सारी बिमारियों को गी हमारे बहुत सारी बिमारियां हो जाती हैं गी खाने के बाद में बटी से बहुती बिमारियां खतम हो जाती है और सर्दी में आपकी बोड़ी को भी गरम रखेगा ठंड से बचाएगा आपको कितनी भीज भैंकर ठंड है उससे आपको बचाएगा एक गोली अगर आप सुबे खाएगे तो पूरे दिन आपकी बोड़ी बिल्कुल गरम रहेगी बिल्कुल भी ठंड नहीं लगेगी आपके सरीर में और साथ में ही बहुत सारी सर्दी जुखाम कांसी अस्तिमा दोस्तों हल्दी हमारे स्कीन के लिए भी बहुत अच्छी होती है गलो आता है स्कीन पे चमक रहती है और हमारे सरीर को भी साप करता है करती है हल्दी तो इस तरीके से आपको एक एक गोली सुबे खाना है रात मे सोते वक्त और सुबह खाली बेट खाना है दोस्तों अगर जादा भी नहीं खाना है क्योंकि थोड़ा सा गरम रहेंगी बट ये सरदी में तो गर्मी के लिए ही बहुत ही अच्छी है तो दोस्तों पूरी जानकारी में ने डिस्क्रिप्शन में लिख रखिए वाँ जाकर के पूरी जानकारी देख सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही थैंक यू